दोस्तों, Internet ने हमारी ज़िंदगी को इस कदर बदल दिया है कि आज हम Internet के बिना एक पल भी नहीं रह सकते और यहाँ तक कि Internet के बिना तो हम अपनी लाइफ भी इमेजिन नहीं कर सकते। पर क्या आपने सोचा है आखिर ये Internet का मालिक है कौन? तो देखते रहिए इस वीडियो को, क्योंकि आज मैं आपसे इसके बारे में बात करने वाला हूँ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित, आप देख रहे हैं tech Nandan. Let's start. दोस्तों, Internet जिसको इंटरकनेक्टेड नेटवर्क भी कहते हैं, यानी कि एक ऐसा नेटवर्क जो दुनिया भर के कंप्यूटर, सर्वर्स और नेटवर्क डिवाइसेस को आपस में जोड़े रखता है। Internet से जुड़ा हर एक डिवाइस एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए standardised communication protocol TCP/IP protocol का इस्तेमाल करता है। लेकिन जब बात आती है इसके मालिकाना हक की, तब हम कह सकते हैं कि Internet का मालिक हम सभी हैं और कोई भी नहीं। अगर सही मायनों में देखा जाए तो कोई भी एक इंसान या ऑर्गेनाइजेशन Internet का मालिक नहीं है। Internet पर मालिकाना हक उन सभी लोगों का है जो कि इसका इस्तेमाल करते हैं, डायरेक्टली और इनडायरेक्टली। लेकिन Internet को बिना रुकावट चलाने के लिए कुछ स्टैंडर्ड्स को सेट किया जाता है। इन स्टैंडर्ड्स को सेट करने के लिए कुछ ग्रुप, कमेटीज़ और बोर्ड होते हैं, जैसे internet architecture board, internet research task force, internet engineering task force, internet network information centre, world wide web consortium. दोस्तों, बस फिलहाल के लिए इतना इस वीडियो में। अगर आपको यह वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.